हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे झारखंड में 1857 का विद्रोह के बारे में। ये जो टॉपिक है ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपने सिलेबस में भी देखा होगा। ये टॉपिक आता है आपका राष्ट्रीय आंदोलन में झारखंड का योगदान में। ये जो दिया हुआ है झारखंड राज्य से संबंधित ज्ञान, इसके अंतर्गत एक टॉपिक आता है राष्ट्रीय आंदोलन में झारखंड का योगदान। ये सीजीएल का सिलेबस है और नीचे जो ये आप देख रहे हैं इसमें भी सेम टॉपिक है, राष्ट्रीय आंदोलन में झारखंड का योगदान। तो इसी टॉपिक के अंतर्गत में आपका आ जाता है झारखंड में 1857 का विद्रोह। तो इसी टॉपिक को आज हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो उससे पहले मैं आप लोगों को जो झारखंड में जो विद्रोह हुआ उसके बारे में कुछ बेसिक चीज़ें बता देता हूँ। जैसे कि यहाँ विद्रोह की शुरुआत कहाँ हुई, कैसे हुई। तो जैसे आप लोगों को पता होगा कि 1857 का जो विद्रोह है वो पूरे देश भर में चल रहा था। आप लोगों ने सुना होगा मंगल पांडे का नाम, जिन्हें 1857 की क्रांति का प्रथम शहीद माना जाता है। और अगर आप लोगों ने पढ़ा होगा तो आप लोगों को पता होगा कि पूरे देश में ये 10 मई 1857 को शुरू हो गया था। 10 मई 1857 को पूरे देश भर में शुरू हो गया था। और इससे पहले ही मंगल पांडे जो है उन्होंने अंग्रेज़ों के विरुद्ध आंदोलन कर दिया था। और उसका कारण क्या था कि उस समय जो अंग्रेजी सेना में न्यू इनफील्ड राइफल जो इस्तेमाल होने लगा था, उसमें उसका जो कारतूस होता है उसके कारतूस में गाय और सुअर की चर्बी का प्रयोग किया जा रहा था। तो ये कुछ तात्कालिक कारण थे, इसके पीछे भी बहुत सारे कारण थे, जैसे कि लॉर्ड डलहौजी द्वारा हड़प नीति का जो सिद्धांत बनाया गया था या जो सहायक संधियाँ थी उसके माध्यम से यहाँ के जो शासक हैं उनका शासन छीना जा रहा था। तो ये सभी बहुत सारे कारण हैं। इसी तरह के कारणों को हम झारखंड में भी देखेंगे। और झारखंड की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर देवघर में विद्रोह शुरू हुआ। देवघर का जो rohini gaon है वहाँ पर जो 32वीं रेजिमेंट के सैनिक थे उन्होंने सबसे पहले विद्रोह कर दिया था। इसके बाद विद्रोह झारखंड में शुरू हुआ hazaribag में। बिहार में एक जगह है दानापुर, वहीं पर दानापुर रेजिमेंट के सैनिकों ने जब विद्रोह किया तो उन उसकी खबर मिलते ही hazaribag में भी, hazaribag का जो ये ramgadh bataliyan था यहाँ की सेना ने विद्रोह कर दिया। इसके बाद ये विद्रोही रांची की ओर बढ़ने लगे। उसके बाद ये विद्रोह रांची में हुआ। रांची में विद्रोह के दौरान ही उसी बीच में यहाँ चाईबासा का जो इलाका है वेस्ट सिंहभूम, इस एरिया में भी विद्रोह शुरू हो गया। और यहाँ के जो सैनिक है ये भी रांची की ओर बढ़ने लगे, क्योंकि रांची उस समय मुख्यालय हुआ करता था। तो इस तरह सभी लोग विद्रोह करके रांची की ओर बढ़ने लगे। फिर रांची के जो विद्रोही है ये चतरा की ओर बढ़ने लगे। चतरा की ओर क्यों जा रहे थे? अ, क्योंकि बिहार में आपने अगर 1857 की क्रांति पढ़ी होगी तो आपने सुना होगा कि बिहार में जो बाबू कुंवर सिंह थे उनके नेतृत्व में बिहार में आंदोलन चल रहा था 1857 की क्रांति का। तो उस समय क्योंकि झारखंड भी एक बिहार का ही भाग था तो लोग उसके नेतृत्व में विद्रोह में शामिल होने के लिए जा रहे थे। तो हम यहाँ पर आगे देखेंगे कि ये रांची के विद्रोही जब चतरा की ओर जा रहे थे तो यहाँ पर अंग्रेज़ों के साथ उनका एक युद्ध, एक लड़ाई होती है। उसके बाद इसी दौरान फिर पलामू में, पलामू में आपने नीलांबर और पीताम्बर का नाम सुना होगा।
इनके नेतृत्व में विद्रोह हो जाता है। फिर इसी बीच में लोहरदगा के कुछ इलाकों में भी विद्रोह होता है। जब यहाँ पर युद्ध होता है तो कुछ विद्रोही लोहरदगा की ओर आ जाते हैं और लोहरदगा में भी एक तरह से विद्रोह होता है। और इसी दौरान यहाँ मानभूम का जो इलाका है, ये बोकारो, धनबाद और पश्चिम बंगाल के कुछ इलाके जो हैं, इस क्षेत्र में भी विद्रोह होता है। तो ये सभी झारखंड के कुछ क्षेत्र हैं जहाँ पर 1857 का विद्रोह हुआ था। आप लोगों को इसी के बारे में डिटेल में जानना है। तो आगे हम लोग जो डिस्कस करेंगे उसको हम लोग एमसीक्यू यानी कि क्वेश्चन और आंसर्स के रूप में डिस्कस करेंगे। मैंने क्वेश्चंस को सीक्वेंस वाइज अरेंज कर दिया है ताकि आपको पूरी कहानी भी पता चले और आप जो क्वेश्चन आंसर्स हैं, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स हैं, उनको भी सॉल्व कर पाएँ। तो हम लोग क्वेश्चंस के थ्रू में पूरे कहानी को समझने का प्रयास करेंगे। तो मेरी कोशिश रहेगी कि ये जो पूरा सीरीज़ है वीडियो का, इसको आप बिना पेन पेपर के भी केवल अगर कहानी के माध्यम से भी समझने का कोशिश करेंगे तो आप अगर दो से तीन बार या एक दो बार ही सुनेंगे तो आपको पूरी कहानी भी समझ में आ जाएगी और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को भी आप सॉल्व कर पाएंगे। ये ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है और इससे क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं आते हैं, तो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उनको हम लोग डिस्कस करेंगे। तो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उनको हम लास्ट में डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी कहानी को समझने के लिए हम बाकी सभी चीज़ों को, जो छोटी-छोटी बातें हैं उनको भी मैं आप लोगों को बताऊंगा ताकि आपके दिमाग में एक कहानी पूरी तरह से बैठ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा सबसे पहला क्वेश्चन यही होगा कि झारखंड में 1857 के विद्रोह के क्या कारण थे। जैसे पूरे देश भर में भी जब विद्रोह शुरू हुआ तो उसके पीछे भी बहुत सारे कारण थे। जैसे कि मैंने आपको बताया, न्यू इनफील्ड जो राइफल इस्तेमाल होने थे उनमें गाय और सुअर की चर्बी का इस्तेमाल किया जा रहा था, जिसके विरुद्ध में सैनिकों ने विद्रोह कर दिया था। तो उसी तरह झारखंड में भी जो 1857 का विद्रोह जो शुरू हुआ उसके भी कुछ कारण रहे होंगे। तो वे सभी कारण क्या थे, यहाँ पर वही पूछा गया है। तो पहला है कि अंग्रेजों द्वारा अपनी सत्ता क्षेत्रीय शासकों पर जबरदस्ती थोपना। ये ऑप्शन बिल्कुल सही है, क्योंकि उस समय जो अंग्रेज थे वे अपनी सत्ता को जो यहाँ के क्षेत्रीय शासक थे, जैसे झारखंड में बहुत सारे आपने पढ़ा होगा कि छोटे-मोटे शासक थे या पूरे देश भर में अपने अपने क्षेत्र के जो शासक होते थे उन शासकों पर अंग्रेज जबरदस्ती अपने सत्ता को थोप रहे थे। तो ये बिल्कुल सही है। दूसरा ऑप्शन है जमींदारों का विशेषाधिकार छीना जाना, तो ये ऑप्शन भी सही है। तो झारखंड में अंग्रेजों के आने के बाद इन लोगों के विशेषाधिकारों को भी छीना जाने लगा, ये भी एकदम सही है। जनजातीय परंपराओं को अंग्रेजों द्वारा नष्ट करना, ये भी बिल्कुल ऑप्शन सही है। तो अंग्रेज जो थे यहाँ की जनजातियों की अपनी कुछ परंपराएं थी, अपनी संस्कृति थी, उन संस्कृतियों को, उन परंपराओं को अंग्रेजों द्वारा नष्ट किया जाने लगा। मतलब कि यहाँ के जो लोगों की परंपराएं थी उनको अंग्रेज अच्छा नहीं मानते थे, उन पर रोक लगाते थे। तो इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, क्योंकि ये सभी कारण थे जो कि 1857 के विद्रोह के पनपने के पीछे का कारण बन रहे थे। इसके अलावा और एक कारण है झारखंड का निर्वासन स्थली के रूप में उपयोग। निर्वासन स्थली, इसका मतलब है कि झारखंड को एक निर्वासन के स्थान के रूप में इस्तेमाल किया जाता था। इससे भी झारखंड के लोग नाखुश थे। मतलब कि पूरे भारत में कहीं भी जगह पर कोई विद्रोही या कोई आ, कुछ लोग होते थे जिनको निर्वासित करना है तो उनको झारखंड में भेज दिया जाता था। तो इसका आंसर है ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। अगला है, झारखंड में 1857 की क्रांति की शुरुआत कहाँ से हुई? तो मैंने आपको बताया था कि देवघर में, देवघर में कौन सा गांव था? rohini gaon. और rohini gaon में इसकी शुरुआत हुई थी और इसकी शुरुआत कब हुई थी? 12 जून, 12 जून 1857। 12 जून 1857 से जो rohini gaon है यहाँ से झारखंड में आंदोलन की शुरुआत हुई। और ये कहाँ है आपका rohini gaon जो है ये देवघर में है। देवघर में जो अजय नदी है, अजय नदी, अजय नदी के किनारे ये rohini gaon बसा हुआ है। वहाँ से 1857 की क्रांति शुरू होती है 12 जून 1857 को। इसके बाद मैंने आपको बताया था कि इसके बाद hazaribag का एरिया जहाँ पर ramgadh bataliyan था वहाँ पर विद्रोह होता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको काफ़ी बार पूछा भी जा चुका है झारखंड के एग्जाम्स में कि क्रांति की शुरुआत कहाँ से हुई है। इस बार का जो पिछला JPSC था उसमें भी आपको शायद ये क्वेश्चन पूछा गया था कि किस ज़िले से हुई है, तो ज़िला आपको पूछेगा तो वो है देवघर। और रोहिणी जो गांव है वो अजय नदी के किनारे और 12 जून 1857 से इसकी शुरुआत होती है। यहाँ पर जो 32वीं रेजिमेंट था उसके द्वारा आंदोलन किया गया था या विद्रोह किया गया था। नेक्स्ट है, झारखंड में 1857 के क्रांति की शुरुआत कब हुई? तो अभी हमने डिस्कस किया कि क्रांति की शुरुआत कब हुई थी, 12 जून 1857। तो 12 जून 1857 को rohini gaon, जो rohini gaon है देवघर का, ये कहाँ है? देवघर। यहाँ पर 12 जून 1857 से क्रांति की शुरुआत हो जाती है। और क्रांति किसने शुरू की थी? 32वीं रेजिमेंट के जो सैनिक थे, 32वीं रेजिमेंट, इसके जो सैनिक थे इन्होंने विद्रोह शुरू कर दिया था। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको और एक चीज़ बता दूं कि आपको लगेगा कि हम एक ही चीज़ों को बार-बार डिस्कस कर रहे हैं, तो मेरा मकसद यही है कि आपको पूरी कहानी या फिर इसी वीडियो के माध्यम से आपको जो पूरी कहानी है वो आपके दिमाग में छप जाए। एक ही चीज़ों को हम इतनी बार डिस्कस करेंगे कि आप बिना पेन पेपर के भी इस वीडियो को अगर एक से दो बार देख लेते हैं तो आपको पूरी कहानी आपके दिमाग में बैठ जाएगी और आपको काफ़ी चीज़ें याद हो जाएंगी। तो इसीलिए कहानी को भी समझते चलेंगे और जो छोटे-छोटे जितने भी घटनाएं हुई उन चीज़ों को भी डिस्कस करेंगे और बार-बार चीज़ों को हम रिपीट करेंगे, जिससे कि इसी वीडियो में हमें पूरी कहानी स्पष्ट हो जाएगी। नेक्स्ट है, झारखंड के rohini gaon में अंग्रेजी सेना की किस रेजिमेंट का मुख्यालय था? तो अभी हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि जो rohini gaon है झारखंड का देवघर में, यहाँ से 1857 की क्रांति की शुरुआत होती है और यहाँ पर अंग्रेजी सेना का कौन सा रेजिमेंट था? 32वीं रेजिमेंट। 32वीं रेजिमेंट के जो सैनिक थे उनके सैनिकों ने यहाँ पर विद्रोह शुरू कर दिया था। और 32वीं रेजिमेंट, ये भी पूछा जा सकता है कि 32वीं रेजिमेंट जो थी वहाँ वो किसके कमान में थी? तो ये मेजर मैकडोनल्ड की कमान में थी, मेजर मैकडोनल्ड।
तो मेजर मैकडोनल्ड बत्तीसवीं रेजिमेंट के कप्तान थे, उनके कमान में थी और ये rohini gaon देवघर में थी। तो इनके द्वारा सबसे पहले विद्रोह की शुरुआत की गई थी। कब की गई थी? 12 जून अठारह ये डेट आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, बत्तीसवीं रेजिमेंट किसके कमान में थी? अभी मैंने आपको बताया ये किसके कमान में थी? मेजर मैकडोनल्ड। तो बत्तीसवीं रेजिमेंट मेजर मैकडोनल्ड के कमान में थी। नेक्स्ट है, बत्तीसवीं रेजिमेंट के विद्रोही सैनिकों के हमले में कौन मारा गया? तो आपको बता दें कि बत्तीसवीं रेजिमेंट के जब सैनिकों ने अठारह का जो विद्रोह है उसको शुरू किया, तो जिस दिन उन्होंने विद्रोह किया 12 जून अठारह उस दिन उन्होंने अंग्रेज़ों पर हमले कर दिए। मतलब वहाँ पर जो अंग्रेज़ थे, जो अधिकारी थे, उन पर हमला किया। तो उसमें वहाँ पर अंग्रेज़ कौन कौन थे? मेजर मैकडोनल्ड जो वहाँ का कप्तान था, उसके बाद नॉर्मन लेस्ली ये भी वहीं पर थे, उसके बाद डॉक्टर ग्रांट ये भी वही थे। इन तीनों पर, ये तीनों अधिकारी थे, इन तीनों पर हमला किया गया और इस हमले में कौन मारा गया? नॉर्मन लेस्ली। तो आपको याद रखना है, बत्तीसवीं रेजिमेंट जो रोहिणी देवघर के जो सैनिक थे, बत्तीसवीं रेजिमेंट का वहाँ पर मुख्यालय था, उन लोगों के द्वारा जब 12 जून अठारह को जब विद्रोह शुरू किया गया तो अंग्रेज़ों पर उन्होंने हमला शुरू कर दिया। तो उस हमले में कौन मारे गए थे? नॉर्मन लेस्ली। तो इसका आंसर है ऑप्शन डी। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, बत्तीसवीं रेजिमेंट के विद्रोही सैनिकों की पहचान किसने की? तो जब बत्तीसवीं रेजिमेंट के द्वारा जो विद्रोह शुरू किया गया और विद्रोह किया गया और उन्होंने अंग्रेज़ों को मारा, यानी कि अंग्रेज़ अधिकारियों जिसमें कि नॉर्मन लेस्ली थे, उसकी हत्या कर दी। जो अन्य अंग्रेज़ अधिकारी थे उन्होंने कमान संभाला, यानी कि मेजर मैकडोनल्ड जो थे और जो डॉक्टर ग्रांट वो थे, उन्होंने संभाला विद्रोहियों को। उसके बाद कौन-कौन विद्रोही थे इसके पहचान करने के लिए एक व्यक्ति को बुलाया गया और वो कौन थे? इमाम खान। ये जो व्यक्ति था इन्होंने सभी विद्रोहियों की पहचान की। और विद्रोहियों में कौन-कौन थे? विद्रोहियों में थे amanat ali, salamat ali और शेख हारून। मैंने ऑप्शंस में यहीं पर नाम डाल दिया है ताकि आपको ये नाम दिखते रहें और आपको याद भी हो जाए। तो विद्रोहियों में थे salamat ali, ये amanat ali, उसके बाद शेख हारून, और इनकी पहचान किसने की थी? इमाम खान। तो जब इन्होंने विद्रोह किया और अंग्रेज अधिकारी जो नॉर्मन लेस्ली था उसकी हत्या कर दी, तो इसके बाद जब मेजर मैकडोनल्ड और डॉक्टर ग्रांट ने, जो कि वो लोग भी घायल हो गए थे, इसके बावजूद उन्होंने विद्रोह को किसी तरह से शांत किया। उसके बाद इमाम खां की मदद से इन लोगों की पहचान की और इन लोगों को फांसी दे दी गई। तो अगर कभी पूछा जाए कि बत्तीसवीं रेजिमेंट के कौन-कौन से सैनिक थे या सैनिकों का नाम अगर पूछा जाता है तो ये सब नाम आपको याद रखना है, amanat ali, salamat ali और शेख हारून। इसके अलावा भी काफ़ी सैनिक रहे होंगे लेकिन रिकॉर्ड्स में इनका ही नाम मिलता है।
तो इनका नाम आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। बत्तीसवीं रेजिमेंट का मुख्यालय विद्रोह के बाद रोहिणी से हटाकर कहाँ कर दिया गया? तो क्योंकि 12 जून अठारह को ये जो rohini gaon है देवघर का, वहाँ पर विद्रोह हो गया। तो इसके बाद इसका मुख्यालय को वहाँ से हटा दिया गया, क्योंकि उनको डर था कि दोबारा यहाँ पर विद्रोह हो सकता है या कुछ भी हो सकता है। तो उसका मुख्यालय वहाँ से हटाकर कहीं और कर दिया गया। तो वो कहाँ कर दिया गया? भागलपुर, पटना, hazaribag या रांची? तो इसका आंसर है भागलपुर। जो बत्तीसवीं रेजिमेंट का मुख्यालय है वो रोहिणी से हटाकर भागलपुर कर दिया गया। तो इस तरह अभी तक हमने क्या क्या देखा कि 12 जून अठारह को क्रांति की शुरुआत होती है rohini gaon देवघर में। उसके बाद वहाँ पर जब होता है तो उसमें किसकी हत्या होती है? नॉर्मन लेस्ली। जो नॉर्मन लेस्ली जो अंग्रेज होता है इसकी हत्या कर दी जाती है। उसके बाद तीन लोग पकड़े जाते हैं, amanat ali, उसके बाद salamat ali और शेख हारून। इनको पकड़कर इनको क्या होता है, फांसी दे दी जाती है। उसके बाद ये बत्तीसवीं रेजिमेंट का जो मुख्यालय है, जो बत्तीसवीं रेजिमेंट थी सेना की, उसके मुख्यालय को भागलपुर स्थानांतरित किया जाता है, मतलब रोहिणी से हटाकर भागलपुर कर दिया जाता है। अब इसके आगे जो विद्रोह होगा वो कहाँ होगा? hazaribag. तो hazaribag में विद्रोह की शुरुआत कब हुई? तो hazaribag में विद्रोह की शुरुआत अचानक से नहीं होती है। सबसे पहले पच्चीस जुलाई अठारह सौ सत्तावन, ये जो पच्चीस जुलाई अठारह सौ सत्तावन है ये बिहार में एक जगह है दानापुर, यहीं पर दानापुर का जो रेजिमेंट है, अंग्रेज़ों का दानापुर जो रेजिमेंट है उसमें विद्रोह शुरू हो जाता है। तो इसी विद्रोह के बाद जब hazaribag तक इस विद्रोह की खबर पहुंचती है तो hazaribag के विद्रोही भी क्या करते हैं, उसके पाँच दिन बाद तीस जुलाई अठारह सौ सत्तावन को hazaribag में विद्रोह शुरू कर देते हैं। और hazaribag में विद्रोह जो शुरू होता है वो ramgadh bataliyan के द्वारा होता है। ramgadh bataliyan उस समय क्योंकि hazaribag रामगढ़ एक ही थे, अभी रामगढ़ को अलग जिला बनाया गया है, लेकिन उस उस समय ये जो पूरा एरिया था वो hazaribag के क्षेत्र में आता था। तो इस तरह से hazaribag में विद्रोह की शुरुआत कब होती है? तीस जुलाई, यानी कि बारह जून को शुरू हुआ था। उसके बाद अगले महीने तीस तारीख को hazaribag में विद्रोह शुरू हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पच्चीस जुलाई अठारह सौ सत्तावन को किस रेजिमेंट के सैनिकों द्वारा विद्रोह किया गया था? तो मैंने अभी आपको बताया दानापुर रेजिमेंट, ये बिहार, अभी बिहार के क्षेत्र में है। ये जो दानापुर रेजिमेंट है ये बिहार का रेजिमेंट था। तो वहाँ पर 25 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को सैनिकों के द्वारा विद्रोह शुरू कर दिया जाता है। इसी के बाद ये hazaribag का जो ये रामगढ़ रेजिमेंट है इसके द्वारा 30 जुलाई को विद्रोह शुरू हो जाता है hazaribag में।
तो यहाँ पर 25 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को पूछा गया है। तो ये मैंने जस्ट आप लोगों को कहानी समझ में आया इसके लिए बता दिया कि पहले बिहार के दानापुर के दानापुर रेजिमेंट में वहाँ विद्रोह शुरू होता है, उसकी खबर मिलते ही फिर दोबारा कहाँ पर शुरू हो जाएगा? hazaribag में 30 जुलाई को। और 25 जुलाई को कहाँ हुआ था? ये दानापुर रेजिमेंट। इसका आंसर है ऑप्शन डी। नेक्स्ट देखते हैं, hazaribag में अंग्रेजी सेना का कौन सा बटालियन था? अभी हमने डिस्कस किया है, काफ़ी बार इसको मैंने आपको बताया अभी अभी कि hazaribag में जो अंग्रेजी सेना का कौन सा बटालियन है? ramgadh bataliyan. और ये ramgadh bataliyan का अगर मुख्यालय पूछेगा तो ये रांची होगा। ramgadh bataliyan जो था उसका मुख्यालय कहाँ पर था? रांची था। इसीलिए जब hazaribag के विद्रोही यानी कि जो ramgadh bataliyan में जब विद्रोह होता है अठारह सौ सत्तावन का, तो उसके विद्रोही वहाँ पर विद्रोह करने के बाद रांची की ओर बढ़ते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ramgadh bataliyan की अंग्रेजी सेना का कौन सा बटालियन था hazaribag में? ramgadh bataliyan था। और ramgadh bataliyan का मुख्यालय कहाँ था? ये रांची था। और ramgadh bataliyan में कौन सी सेना थी? आठवीं राष्ट्रीय पैदल सेना, आठवीं राष्ट्रीय पैदल सेना, इसके द्वारा वहाँ पर विद्रोह शुरू कर दिया गया था। आगे देखते हैं कि ramgadh bataliyan का मुख्यालय कहाँ था। मैंने अभी आपको बताया कि ramgadh bataliyan का मुख्यालय कहाँ था, रांची, ऑप्शन डी। तो इसका आंसर है रांची। hazaribag में ये बटालियन था ramgadh bataliyan, उसका मुख्यालय कहाँ था? रांची में। और यहाँ पर आठवीं राष्ट्रीय पैदल सेना थी। इन लोगों के द्वारा दानापुर रेजिमेंट के विद्रोह को सुन करके यहाँ hazaribag में विद्रोह शुरू कर दिया गया। आगे है, विद्रोहियों ने hazaribag में विद्रोह के दौरान क्या किया? तो ramgadh bataliyan के जो विद्रोही थे उन्होंने जब hazaribag में विद्रोह शुरू किया तो उनके द्वारा कुछ किया गया होगा, जैसे कि बहुत हंगामा होता है विद्रोह में, लड़ाई होती है। तो इस तरह जब विद्रोहियों ने hazaribag में विद्रोह किया तो उस समय क्या किया, जेल से कैदियों को मुक्त कर दिया। ये एकदम सही है। जो विद्रोही थे उन्होंने hazaribag जेल में जितने भी कैदी थे, बोला जाता है कि लगभग 800 कैदी थे, उन सभी कैदियों को छुड़ा लिया। उसके बाद वहाँ अंग्रेज अधिकारी जो रहते थे उनका जो सरकारी खजाना था उस खजाने को भी लूट लिया गया। उसके बाद स्टाम्प पेपर तथा डाक टिकट लूट लिए, मतलब कि वहाँ पर जो डाकघर था या फिर अंग्रेज अधिकारियों की जो भी चीज़ें उन लोगों को मिली उन चीज़ों पर उन्होंने लूटपाट शुरू कर दिया। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी, मतलब कि उन्होंने जेल से कैदियों को भी मुक्त कर लिया और जितना भी आ, सरकारी खजाना था, अंग्रेज़ों के जो बंगले थे उन सभी बंगलों पर लूटपाट मचा दिया। और उस समय अगर आ, जो अंग्रेजी अधिकारी थे hazaribag में वो कौन थे ये पूछा जाएगा तो वो थे सिम्पसन, सिम्पसन।
अंग्रेज अधिकारी सिम्पसन ये hazaribag का उपायुक्त था उस समय जब ये क्रांति हो रही थी 1857 की क्रांति, और hazaribag में कब हो रही थी? 30 जुलाई। तो 30 जुलाई के दिन जब क्रांति हो रही थी तो ये उपायुक्त था सिम्पसन, और इस दिन जितने भी विद्रोही हैं उन्होंने जेल से कैदियों को छुड़ाया, सरकारी खजाना लूट लिया, डाक टिकट वगैरह लूट लिए, और जो अंग्रेज अधिकारी होते बंगले थे उन पर भी लूटपाट मचाया। तो नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट वही क्वेश्चन आ गया कि 1857 के विद्रोह के दौरान hazaribag का उपायुक्त कौन था? तो ये कौन था? कैप्टन सिम्पसन। उसके अलावा hazaribag में जो अन्य अधिकारी थे उनमें ये भी थे डॉक्टर सैमुअल डेलप्रांट, लिबर्ट, ये सभी अंग्रेज अधिकारी थे, लेकिन वहाँ का उपायुक्त कौन था? Captain Simpson, option A. Next है, रामगढ़ के राजा ने विद्रोह की जानकारी तार के माध्यम से किसे दी? तो hazaribag में जब विद्रोह शुरू हुआ तो ramgadh bataliyan के द्वारा जब विद्रोह किया गया तो रामगढ़ के उस समय कोई राजा हुआ करते थे, और वो राजा थे शंभू नारायण सिंह। शंभू नारायण सिंह, क्योंकि ये राजा थे तो उन्होंने इस विद्रोह की जानकारी मतलब तार यानी कि चिट्ठी के माध्यम से उस समय एक अंग्रेज अधिकारी को दी। तो यही पूछा गया कि उसने किसको दी? Lord Canning, Lord William Bentinck, Lord Wellesley या लॉर्ड मिंटो। ये अंग्रेज, कौन सा अंग्रेज अधिकारी था जिसको कि उन्होंने इस विद्रोह की जानकारी थी? तो उस समय जो गवर्नर जनरल थे वो कौन थे? लॉर्ड कैनिंग। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। रामगढ़ के राजा ने, जो कि शंभू नारायण सिंह था, इस विद्रोह की जानकारी किसको दी? लॉर्ड कैनिंग को दी। तो आंसर है Lord Canning, option A. Next देखते हैं, विद्रोहियों ने किसे अपना नेता चुना? तो देखिए, जब विद्रोह होता है तो काफ़ी सैनिक होते हैं जो कि विद्रोह करते हैं, लेकिन अगर उनका कोई एक नेता ना हो तो वे सही तरीके से या फिर सही दिशा में जो विद्रोह को ले जाना है वो नहीं हो पाता। इसलिए जितने भी विद्रोही थे उन्होंने सोचा कि हमें अपना एक नेता चुनना होगा, इसीलिए उन्होंने अपना एक नेता चुना, यानी कि अपना जो हेड है उनको बनाया वो। और वो कौन बने थे उस समय? सुरेंद्र शाही। उन्होंने सुरेंद्र शाही को अपना नेता चुना और इसके नेतृत्व में जो विद्रोही थे वो अब कहाँ, किस ओर बढ़ेंगे? रांची की ओर। और रांची क्यों बढ़ेंगे? क्योंकि रांची मुख्यालय है। तो आपको कहानी समझ में आ रही है कि जैसे कि 1857 की क्रांति hazaribag में शुरू हो गई 30 जुलाई को। 30 जुलाई को ramgadh bataliyan जो hazaribag में था उसके द्वारा विद्रोह शुरू हो गया और उसके विद्रोही ने काफ़ी लूटपाट किया, अंग्रेजी अधिकारियों को लूटा, फिर जेल से कैदियों को मुक्त कर दिया। उसके बाद उनको आगे बढ़ना था तो उन्होंने सबसे पहले अपना नेता चुना और नेता किसको चुना? सुरेंद्र शाही। और ये सुरेंद्र शाही कौन था? ऐसा कहा जाता है कि ये उन्हीं 800 कैदियों में से एक थे। जो कैदी जो छुड़ाए गए थे hazaribag जेल से, उन्हीं में से एक था सुरेंद्र शाही, जिसको कि नेता चुना गया। और शंभू नारायण सिंह, मैंने आपको बताया था कि ये रामगढ़ का जो राजा था जिसने लॉर्ड कैनिंग को इस विद्रोह की जानकारी तार के माध्यम से भेजी थी, सूचना भेजी थी। उसके अलावा इन विद्रोहियों में माधव सिंह और जयमंगल पांडे, ये दोनों नाम भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आगे आपको बार बार मिलेंगे, तो इसलिए मैंने ऑप्शंस में डाल दिया है अभी ही। तो अभी आपका यहाँ जो नेता किसे चुना गया था, ये है ऑप्शन बी सुरेंद्र शाही। तो इसके नेतृत्व में विद्रोह अब कहाँ जाएगा, रांची की ओर आगे बढ़ेगा। तो नेक्स्ट है, hazaribag के विद्रोह को दबाने के लिए रांची के कमिश्नर ने किसे भेजा? तो जब hazaribag में विद्रोह हो रहा था, इसकी जानकारी रांची में तो मिल गई थी, तो उस विद्रोह को दबाने के लिए किसी अंग्रेज अधिकारी को भेजा जाएगा। तो रांची में जो कमिश्नर थे उस समय कमिश्नर कौन थे? कमिश्नर डाल्टन। रांची में कमिश्नर हुआ करते थे कमिश्नर डाल्टन, जो अंग्रेज अधिकारी हैं, वो इस विद्रोह को दबाने के लिए किसी को भेजते हैं और वो इसमें से किसे भेजेंगे? नॉर्मन डाल्टन या कमिश्नर डाल्टन और ग्राहम। तो वो भेजते हैं ग्राम ग्राहम को। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए, लेफ्टिनेंट ग्राहम को एक सेना के साथ, वो अकेले नहीं आएंगे, एक सेना के साथ लेफ्टिनेंट ग्राहम जो hazaribag का जो विद्रोह है उसको दबाने के लिए आते हैं। आगे बढ़ते हैं, तो लेफ्टिनेंट ग्राहम की सैनिकों के दल में किसने विद्रोह कर दिया? तो हुआ क्या था कि जब रांची के कमिश्नर कमिश्नर डाल्टन ने जब लेफ्टिनेंट ग्राहम को hazaribag के विद्रोह को दबाने के लिए hazaribag भेजा, तो उसके सेना में जो सैनिक थे उन्हीं सैनिकों में से कुछ लोगों ने विद्रोह शुरू कर दिया। और इस विद्रोह में कौन-कौन थे? इस विद्रोह में थे माधव सिंह, उसके बाद नादिर अली खान और जयमंगल पांडे। ये सभी लेफ्टिनेंट ग्राहम की सेना में ही सैनिक थे। और जब ये विद्रोह को दबाने के लिए hazaribag की ओर आ रहे थे तो इन्होंने अपनी सेना में ही विद्रोह शुरू कर दिया, मतलब कि ये 1857 के विद्रोही बन गए। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी। यानी कि आपको कहानी समझ में आ रही होगी। 1857 में विद्रोह शुरू हुआ ramgadh bataliyan के द्वारा और इसकी खबर रांची पहुंची। तो रांची के जो कमिश्नर थे, कमिश्नर डाल्टन, उन्होंने लेफ्टिनेंट ग्राहम को एक सेना के साथ भेजा और उसी सेना में कौन-कौन थे? माधव सिंह, नादिर अली खान और जयमंगल पांडे। और इन्होंने क्या कर दिया, उसी अपने ही सेना में विद्रोह शुरू कर दिया। तो यहाँ आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट देखते हैं, चुटुपालू घाटी में किसने नाकेबंदी कर रखी थी? तो आपको बता दें कि hazaribag जो है, hazaribag और रांची, रांची के बीच में एक घाटी पड़ता है। ये घाटी है चुटुपालू घाटी, क्योंकि अंग्रेजों को यहाँ से वहाँ और यहाँ से यहाँ जाना पड़ता था। और अब 30 जुलाई को क्या हो गया है, विद्रोह शुरू हो गया है। तो इस विद्रोह के दौरान अंग्रेज इधर से उधर ना जा पाए, इसीलिए कुछ लोगों ने यहाँ नाकेबंदी कर दी थी ताकि विद्रोहियों को समय मिले, वो विद्रोह कर पाए या आगे बढ़ पाए। तो यहाँ पर नाकेबंदी किसने कर रखी थी?
इसमें उमराव सिंह, घासी सिंह, sekh bikhari या इनमें से सभी? तो इसका आंसर होगा इनमें से सभी, उमराव सिंह, घासी सिंह और sekh bikhari. स्पेलिंग गलत हो गया। तो इन सभी ने चुटुपालू जो घाटी है रांची और hazaribag के बीच में, यहाँ पर नाकेबंदी कर रखी थी ताकि अंग्रेज सैनिक इधर से उधर ना जा पाएँ। तो अगर ये क्वेश्चन उठता है कि घाटी में नाकेबंदी किसके द्वारा की गई थी, तो ये सभी नाम आपको याद रखने हैं, उमराव सिंह, घासी सिंह और sekh bikhari. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट देखते हैं, hazaribag से मेजर सिम्पसन के भाग जाने के कारण hazaribag का अस्थायी भार किसे दिया गया? तो ये क्वेश्चन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन कहानी को समझने के लिए आपके लिए ज़रूरी है कि hazaribag में जब तीस जुलाई को, तीस जुलाई अठारह सौ सत्तावन इस दिन विद्रोह शुरू हुआ, तो वहाँ पर काफ़ी लूटपाट और मारकाट हुआ और अंग्रेज अधिकारियों को भी लूटा जाने लगा। तो मेजर सिम्पसन वहाँ कौन था? वहाँ का उपायुक्त था। मैंने आपको बताया था वो वहाँ का उपायुक्त था। तो ये अपनी जान बचाकर वहाँ से भाग गया। तो जब वहाँ से भागा तो किसी और को तो वहाँ का अस्थाई या अस्थाई जो भार है दिया जाता है, जैसे अभी भी कोई पद खाली होता है तो उसके जगह पर दूसरे को दिया जाता है। तो इस तरह से वहाँ पर दूसरा पद किसे दिया गया था? ये दिया गया था असिस्टेंट कमिश्नर कैप्टन डेविस को। तो उसका आंसर है option A, assistant commissioner captain Davis को वहाँ का अस्थायी उपायुक्त बनाया गया था ताकि वहाँ पर चीज़ें फिर से सुधर सकें, क्योंकि विद्रोह में काफ़ी लूटपाट हुआ था। तो ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। ये सीरीज आगे भी मैं कंटिन्यू करूँगा, हम पूरी कहानी को जानेंगे। तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा अगर पूरी कहानी हम एक ही वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे, तो इसीलिए इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो में हमने काफ़ी कुछ देखा। तो चलिए फिर से पूरी कहानी मैं आप लोगों को एक बार बता देता हूँ कि जैसे यहाँ पर देवघर जो है, यहाँ, यहाँ पर कब शुरू हुआ? बारह जून अठारह सौ सत्तावन को ये क्रांति शुरू हुई। उसके बाद पच्चीस जुलाई को, जो पच्चीस जुलाई का दिन है, उस समय यहाँ पर दानापुर रेजिमेंट जो बिहार का था उसके द्वारा विद्रोह किया गया और उसकी खबर मिलते ही यहाँ hazaribag में शुरू हो गया। यहाँ कब शुरू हुआ? यहाँ शुरू हुआ आपका तीस जुलाई को। ये डेट्स पूछे जाते हैं, इसलिए डेट्स आपको याद रखना है और इसलिए मैं बार-बार आपको डेट्स बता रहा हूँ। अठारह सौ सत्तावन तीस जुलाई hazaribag में, और यहाँ पर किसके द्वारा किया गया? Ramgadh bataliyan. Ramgadh battaliyan का मुख्यालय कहाँ था? यहाँ रांची में। और ये लोग जब यहाँ पर लूटपाट या विद्रोह करके आगे बढ़ रहे थे रांची की ओर, तो उस समय अंग्रेज अधिकारी जो कमिश्नर डाल्टन थे उसने किसे भेजा था? लेफ्टिनेंट ग्राहम को भेजा था hazaribag के विद्रोह को दबाने के लिए। लेकिन बीच में जो रामगढ़ है और यहाँ पर जो चुटुपालू घाटी है, इस घाटी में किसने? उमराव सिंह, घासी सिंह और sekh bikhari ने यहाँ पर नाकेबंदी कर रखी थी। और जब लेफ्टिनेंट ग्राहम की जो सेना में कुछ लोग थे जैसे माधव सिंह, जयमंगल पांडे और नादिर अली, इन लोगों ने उसी सेना में ही विद्रोह शुरू कर दिया।
तो आज हम लोगों ने इतनी कहानी को जाना, तो इसके आगे की कहानी को हम कल के वीडियो में जानेंगे। तो उम्मीद करता हूँ इससे आप लोगों को 1857 जो झारखंड में क्रांति हुई उसकी कहानी को समझने में आपको काफ़ी मदद मिली होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आगे की कहानी कल हम देखेंगे नेक्स्ट पार्ट में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच, जोहार।